Hello everyone, welcome back to my channel. और कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, सेहतमंद होंगे, खुशहाल होंगे और अपना अच्छी तरह से ध्यान रख रहे होंगे। हम सब भी मज़े में हैं। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक पुलाव की रेसिपी जो कि बहुत ही टेस्टी है, बहुत जल्दी भी बन जाता है। और इसे आप, आपका जब भी पुलाव खाने का मन करे तब तो आप बना ही सकते हो, बट ये बच्चों के टिफ़िन के लिए भी एक बड़ी ही अच्छी सी रेसिपी है। तो ये है Soya pulao. तो इसके लिए मैंने सोया चंक्स ले लिए हैं। मैंने मीडियम साइज़ के जो सोया चंक्स होते हैं वो लिए हैं। आपके, आपको अगर बड़े वाले पसंद हैं या आपके पास वही अवेलेबल है तो आप वो भी ले सकते हो। तो सोया चंक्स को मैं थोड़ा सा तेल में रोस्ट कर रही हूँ। ज़रूरत नहीं है, जैसे नॉर्मली आप सोया चंक्स को प्रोसेस करते हो वैसे भी आप कर सकते हो, बट ऐसा करने से ना ये थोड़े ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। और मेरी मम्मी ऐसे करती थी इसलिए मैं भी करती हूँ। तो मैंने इसको घी या तेल जो भी आप चाहें उसमें थोड़ा सा इसको भून लेना है एकदम हल्की आंच पर, जब तक कि इसमें थोड़ा सा अच्छा हल्का हल्का सा ब्राउन कलर आए। ये बहुत जल्दी जल जाते हैं क्योंकि इसमें मॉइस्चर तो होता नहीं है ना, एकदम ड्राई होते हैं। तो फ्लेम आप फुल रखोगे या अनअटेंडेड छोड़ देंगे तो ये जल्दी से काला काला हो जाएगा, इसलिए स्लो फ्लेम पे इसे चलाते रहिए। जैसे ये हर तरफ से लाइट ब्राउन जैसा होने लगे, बस ये डन है। इसके बाद पहले से लूकवार्म पानी तैयार रखें और ढेर सारा पानी तैयार रखें। आपने जितना सोया लिया है उसका लाइक फोर टू फाइव टाइम्स पानी तैयार रखें और उसके अंदर ये सोया अभी के लिए डाल दीजिए क्योंकि बहुत गर्म है, अभी हम हाथ नहीं लगा सकते। मीनवाइल मैं दूसरी तैयारी कर लेती हूँ। मैंने एक बड़ा सा पैन ले लिया है, इसके अंदर ऐड किया है थोड़ा ऑयल। आप घी या बटर ले सकते हैं अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। बहुत सारा बारीक काटा हुआ लहसुन मैंने ऐड किया है। बारीक काटे हुए लहसुन का ना बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें। और आप भी लहसुन को काट कर ही इस्तेमाल कीजिएगा, पेस्ट इसमें मत डालिएगा। जैसे ही ये हल्का ब्राउन मतलब हल्का ही कलर लेने लगेगा ना, तुरंत इसके अंदर ऐड कर दिए हैं मैंने अनियंस और हरी मिर्ची। हरी मिर्ची आप ध्यान से जितना आपको तीखा पसंद आता हो उतनी ही मिर्ची ऐड कीजिएगा। और अभी इसको भूनना है। ये जो प्याज है इसको बहुत लाल नहीं करना, थोड़ा सा ये भुन जाएगा और थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट हो जाएगा तो इसके अंदर ऐड किया है मैंने टमेटोज़। और टमाटर को जल्दी से पकाने के लिए साथ ही ऐड कर रही हूँ मैं थोड़ा सा सॉल्ट। और अभी इसको मैंने अभी फ्लेम फुल ही रखा हुआ है तो फुल फ्लेम पे ही इसको थोड़ा सा भूनेंगे। ऐसा करने से टमाटर एक तो पक भी जाते हैं और अच्छे से साथ साथ भुन भी जाते हैं। थोड़े से टमाटर मुझे ना सॉफ्ट करने हैं कि लेडल लगाएं तो फिर ये मैश हों। और इसके बाद इसमें ना बहुत ही कम मसाले जाते हैं, ये एकदम ही दस मिनट वाली रेसिपी है। थोड़ा सा मैंने लाल मिर्ची का पाउडर ऐड किया है, थोड़ा सा मैं ऐड करूँगी इसमें धनिया का पाउडर एंड then थोड़ा सा ही हल्दी का पाउडर। हल्दी का पाउडर मैंने ज़्यादा नहीं डाला क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा चटक रंग नहीं चाहिए। थोड़ा सा मैंने गरम मसाला भी यहाँ ऐड कर दिया है। आप चाहें तो गरम मसाला ना ऐड करके वो जो मैगी का जो पैकेट आता है ना सैशे, वो ऐड कर सकते हो टेस्ट मेकर वाला। एंड then थोड़ा सा काली मिर्ची भी मैंने यहाँ पर ऐड कर दी है। तो आपने देखा हरी मिर्ची, लाल मिर्ची, काली मिर्ची तीनों ही जा रहे हैं, तो थोड़ा सा क्वांटिटी को अपने हिसाब से आप रेगुलेट कीजिएगा।
जैसे ही मसाला भुन जाए, टमाटर सॉफ्ट हो जाए, तो इसमें आपको जो भी सब्जियां ऐड करनी है वो ऐड कर दीजिए। और सोया तीन चार बार धोया हुआ, निचोड़ा हुआ यहाँ ऐड कर दें। मेरे पास कैप्सिकम थे, मैंने कैप्सिकम ऐड कर दिया है। वैसे इसमें बीन्स, कैरेट्स, ब्रोकली भी बहुत अच्छा लगेगा। तो ये सारी चीज़ें साथ में मिला के ना अभी इसे एटलीस्ट दो मिनट के लिए भूनना है। मतलब इसको तब तक भूनें जब तक आपको फील हो कि इसमें से जो मॉइस्चर है वो सारा ख़त्म हो गया है, कुछ तो सूख गया है और कुछ सोया ने अब्जॉर्ब कर लिया है। जब एकदम ड्राई लगने लगने लगे आपको ये मिक्स, तो इसके अंदर पहले से पका हुआ राइस, इसमें लेफ़्ट ओवर राइस बड़ा अच्छा परफॉर्म करता है, तो आप वो चावल ऐड कर दें। और थोड़ा सा नींबू का रस मैंने यहाँ ऐड किया है, थोड़ा सा चख सकते हो। मैंने जब ये चावल पकाए थे तो इसमें भी नमक डाला था, इसलिए मुझे और नमक डालने की ज़रूरत नहीं पड़ी। इनकेस आपने प्लेन उबाले थे चावल तो थोड़ा नमक आप यहाँ पे चेक कर लें, अच्छी तरह से इसे टॉस एंड टर्न कर लें। फ्लेम अभी भी ऑन ही है और फुल पे ऑन है, तो इससे क्या है, चलाते चलाते ना ये थोड़ा सा भुनता भी जाएगा और थोड़ा सा ना स्मोकी टेस्ट भी आ जाएगा। और ये बहुत ही यमी सा Soya pulao रेडी है। आप ये बनाना, इसके फ्लेवर्स इतने अमेजिंग है, इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया है, आपको ये अच्छा लगेगा। उम्मीद कर रही हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी है, रेसिपी आप ट्राई करेंगे। जल्द मिलूंगी एक नई वीडियो के साथ। Till then all of you take really good care of yourself. Take care, bye bye.